इस design को हम लोग बनाना सीखेंगे और आप इसके आपर कोई भी text add कर सकते हैं हम लोग start करेंगे और मैं यहाँ पे एक new file लोगा 1600 by 1200 resolution is 72, color mood RGB, 8 bit with white background and press ok to confirm this अब हमारे पास यहाँ पे यह file open हो चुकी है मैंने यहाँ पे जो color scheme use की है उसमें जो हमारा foreground color है जो के हमारा actually background color है हमारे e-card में वो है bb8a6a मैं यहाँ पे आपको दुबारा बतादा चलू bb8a6a press ok to confirm this color और हम लोग इसको fill करेंगे अपने keyboard की मनद से alt backspace को press कीजिए अपना जो foreground color है color palette में उसको apply करने के लिए अब उसके बाद हम लोगों ने इसके उपर एक texture भी add किया है जो के हमारे पास यहाँ पर इस image में मुझूद है और हम लोग यहाँ से इस image को click and drag करेंगे हमारे इस card के उपर और अपना जो rectangle tool है उसको लीचिए उसकी जो setting है उसमें zero feather है और मैं यहाँ से यह जो हमारा जो check box area है इसको मैं remove करूंगा control d to deselect और हम लोग इसको adjust करेंगे और इसको यहाँ पर मैं पूरे wallpaper में जो है वो set करूंगा हम लोग इसका जो blending mood है उसको करेंगे overlay इसकी जो opacity है उसको थोड़ा सा हम लोग कम करेंगे and I'm gonna set it about like 40, 41 like this तो हमारे बास यहाँ पर एक बहुती जबदस background है वो बन चुका है इसको change करूंगा और अब जो मैं color इसको चेंज करूंगा that's 90664F 90664F और I'm gonna press ok to confirm this color और हम लोग यहाँ पर अपनी custom shapes में से registration target 2 इसको click कीजे और मैं इसको apply करूंगा और इस shape की जो setting है उसमें हम लोग इसको करेंगे to soft light और इसकी जो opacity है उसको भी कम करेंगे हम लोग like about 80 just in normal short touch of shape once it confirm हम लोग ने यह shapes और यह जो हमारा background है उसको तक्रीबन त्यार कर लिया है अब हम लोग इसको इसको पर एक और effect लगाएंगे जो के हमारे पास photoshop brushes में यह जो हमारे पास leaf है हम इसको use करेंगे और इसके लिए हम लोग थोड़ा सा dark color इस्तेमाल करेंगे like this and press ok to confirm that वाल अगर आप लोग चाहें तो आप लोग इस shape पर भी dark color अपलाई कर सकते हैं that's really depend on you guys लेकिन हम लोग इस tutorial की बात करेंगे जिसमें हम लोग इस वकत काम करेंगे है मैं यहाँ पर एक new layer लोगा make sure कि आप लोग ने एक new layer बनाई है और हम लोग यहाँ पर जो leaves का size है यह देखेंगे सबसे पहले that's perfect और आप लोग इसके ऊपर इसको apply कर सकते हैं like this alright that's confirmed अब हम लोग इसकी जो setting है उसको change करेंगे और इसका जो blending mood है उसको set करेंगे to hard light अब यह काफी हाँ तक mix हो चुके है background के साथ यहाँ पर एक और shape add करेंगे वो shape हम लोग add करेंगे हमारे पस यहाँ पर यह जो heart sign है hard card है इसको हम लोग use करेंगे और मैं यहाँ पर जो इसके pixels है उसको actual pixel करेंगा यहाँ से हम लोग अपनी shape को select करेंगे प्रेस कीजिए shift अपने keyboard से और यहाँ पर हम मैं shape जो है उसको add करेंगा अब आप लोगों पर depend करता है कि आप लोग कितने बड़ी shape जो है उसको add करना जाते है so I'm gonna do something like this अपने keyboard से control को press करूँगा और यहाँ पर मारे पास यह note है जो हम लोग कह सकते हैं कि right top note है उसको click करूँगा और उसको नीचे की तरफ थोड़ा सा drag करूँगा और सी तरह हम लोग जो bottom right है उसको भी click करेंगे और थोड़ा सा ऊपर करेंगे तो यह थोड़ा सा जो heart है वो तिर्शा हो जाएगा and press enter to confirm this हम लोग ने यहाँ पर यह जो heart है इसको add किया है मैं अपने keyboard से control प्रेस करूँगा और हमारे पास यह जो heart की thumbnail है इसको click करूँगा तो यह इसकी जो selection है वो हमारे सामने नजर आएगी इस heart को height कीजिए और हमारे पास यहाँ पर यह selection मौझूद है अब मैं यहाँ पर अपना जो color palette उसको reset करूँगा by pressing dnx की और मेरा जो 4 round color है वो white होना चाहिए take your brush to यहाँ पर हम लोग एक new layer बनाएंगे और make sure कि आप लोगों ने एक soft edge brush तो है उसको choose किया है हम लोग इस selection का इस्तमाल करते हुए यहाँ पर एक white color fill कर रहे है और हम लोगों ने यहाँ ते control d to deselect हम लोग ने यहाँ पर एक बहुत ही खूब सूरत heart है उसको बनाया है हम लोग इसकी जो setting है वो थोड़ी सी करेंगे और इसका जो background shade है वो देंगे थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर drop shadow में layer style में है drop shadow में हम लोग इसका जो distance को zero किया है blending mood is multiply opacity is 75% size is 5% हम लोग इसकी जो noise है वो थोड़ सी add करेंगे and that's 22 इसकी opacity जोड़ सी कम करना चाहूंगा मै and that's gonna be 50 that's fine all right that's great press ok to confirm that हम लोग अल के इस्तमाल करेंगे और इसकी एक और कापी बनाएंगे like this press edit transform and flip horizontal and here you can add another picture all right अब हम लोग यहां पे text add करेंगे मैं इस tutorial के लिए जो font इस्तमाल कर रहा हूँ that's a twilight font twilight movie के लिए जो इस्तमाल की की थी font उसके लिए मैं इस्तमाल कर रहा हूँ उसको and my start और मैं इसको write करूँगा कि I love you and इसका जो size है वो मैंने किया है 150 control को press करके मैं background layer के साथ इसको centralized करूँगा इसकी जो proper alignment है वो भी हमाले लिए काफी लाजमी है हम लोग यहां से यही color लेके इसको थोड़ सा dark करेंगे और इसको fill करेंगे with this और इसमे stroke भी add करेंगे and it's gonna be 5 that's perfect press ok all right अब हम लोग ने text की setting की है हम लोग ने website जो है evenidrisa.com उसको भी type किया है अब हम लोग यहां से एक picture लेंगे like this और इसको drag कीजिए यहां पे और इसको मैं adjust कर सकता हूँ इस heart के अंदर इसकी opacity दोड़ से कम करूँगा all right अब हम लोग ने यह जो shape ली थी इसको हम लोग दोबारा select करेंगे इसके हम लोग ने एक selection ली है make sure कि आपने जो picture है उसकी layer को select किया है लेगन हम लोग ने selection जो है वो shape की ली है जो हम लोग ने heart shape जो है उसको बनाया था and press control shift i to inverse this selection और हम लोग इसकी जो बाहर की जगा है image के साथ साथ वो हम लोग remove करेंगे and control d to deselect इसको दुबारा zoom in कीजिए मैं यहाँ पर इसके साथ एक mask एड़ करूँगा picture के साथ just slightly यह जो white area हम लोग ने इस image के लिए लिया था वो ही हम लोग दुबारा हासिल करेंगे और उसके बाद हम लोग इस image की जो blending options की setting है उसको change करते है let's see के हम लोगों को कौँ सा suitable है screen that's perfect और इसकी जो opacity है उसको मैंने कम किया है to 80 and just zoom out अब हमारे बास इस तरह की कुछ shape जो है वो हमारे सामने आगी है हम लोग यहाँ पे एक rainbow add करेंगे जो कि इन दोनों hearts को connect करेंगी उसके लिए मैंने अपना जो gradient tool है उसको select किया है gradient tool में से हम लोग यहाँ पे हमारे सामने एक preset है उसको हम लोग check करेंगे transparent rainbow उसको check कीजिए इसकी adjustment है कि हम लोग इन तमाम colors को एक साथ यहाँ पे set करेंगे like this आप लोग इसको बढ़ी ही असानी से देख सकते हैं press ok to confirm that और यहाँ से हम लोग gradient tool में से हमारा जो radial gradient है उसको इस्तमाल करेंगे make sure कि आप लोग ने एक new layer बनाई है और हम लोग shift को press करेंगे और यहाँ से हम लोग एक rainbow बनाएंगे and that's great इसको मैं यहाँ पे adjust करूंगा थोड़ा सा resize भी कर सकते हैं अगर आप लोगों को जुरूर थो press enter to confirm that और इसके साथ एक mask add करूंगा और हमारे पास यह जो heart area है इससे नीचे हम लोगों को यह rainbow नहीं चाहिए तो मैं यहाँ से इसको remove भी करूंगा इसकी opacity set करूंगा 30 और यहां से मैं इसको properly remove करूंगा और आप लोग यहां पे भी picture add कर सकते हैं और हम लोगों ने इसको heart, दोनों hearts को हम लोगों ने rainbow की मदद से connect किया है और यहां पे आप लोग sparkle brushes का भी इस्तमाल कर सकते हैं अगर आप लोग चाहें तो हम लोग यहां पे एक normal five points का जो brush है उसको ले सकते हैं और इसकी जो setting है उसको change कर सकते हैं इसके दर मियान हम लोग spacing add करेंगे और shape dynamic में हम लोग इसका जो jitter है उसको add करेंगे और we can work with angle jitter और scattering में हम लोग इसको scatter करेंगे थोड़ा सा और count पी add करेंगे थोड़ा सा और मैं इसको save करूंगा to my brush that's okay make sure के आप के पास एक white color है new layer पे आप लोग काम करें है and you can just add sparkles like this well this is just a new design 2010 Valentine's Day 14 February you can just share it with your loved ones your friends your family just could be upload I love you can अचाते है और आप लोग यहां पे हर color के साथ थोड़ा साथ थोड़ा सपार्कल्स आइड करते है आप लोग के डिबेंड करता है कि आप लोग किस तरहां इसको design करना चाते है आप लोग किस तरहां इसको design करना चाते हैं और वहां से आप लोग information हासिल कर सकते हैं